नमस्कार, मेरा नाम आरती भारद्वाज है और आप देख रहे हैं Cinespeaks. तो अभी तो हम बात करने वाले हैं बिग बॉस की। आप सभी को पता है आ, बिग बॉस चल रहा है और उसमें तमाम तरह की, मतलब एक तरह से कहें कि भाई अब तो जंग छिड़ गई है। लेकिन हाँ, जो उसमें एक इंसान है ईशा, जिसपे दो यानी कि उसके एक्स और उसके प्रेजेंट बॉयफ्रेंड दोनों उस शो में हैं। उसने तो अपने प्रेजेंट बॉयफ्रेंड को देख के ये तक कह दिया कि ये मेरा बॉयफ्रेंड नहीं है। अब दोनों में बहुत मार हुआ, दोनों बॉयफ्रेंड्स हैं क्योंकि एक दूसरे को वो लोग सौतन समझ रहे थे। अब जो है वो उन दोनों में क्या है कि वो दोनों अब एक दूसरे क्लोज आ गए हैं और दोनों एक ही घर में हैं और वो लोग बात कर रहे हैं कि अब जब जो अभिषेक है यानी कि उसका एक्स बॉयफ्रेंड ईशा का और जो ईशा का प्रेजेंट बॉयफ्रेंड है सम्राट, तो अभिषेक जो है सम्राट से पूछता है क्या तुम उसके लिए लॉयल है? तो बोलता है नहीं। क्या तुम उसके लिए लॉयल है या फिर क्या तुम उसके लिए सीरियस है? तो तुम बोला नहीं, सीरियस तो मैं नहीं हूँ। और सम्राट ने यहाँ तक कह दिया कि वो ईशा के लिए सीरियस नहीं है। जी हाँ, और वो ईशा उससे बहुत झूठ बोलती है, ईशा को तो वो कितने बार पकड़ भी लेता है। इधर अब अभिषेक ये कहता है कि उसके एक साल हो गए ब्रेकअप के जून में, तो क्या बात करता है, मेरे एक साल हुए अभी तक पैचअप के, तेरे एक साल ब्रेकअप के कैसे हो गए। और इस तरह की मतलब बहुत सारी ऐसी बातें हैं उसकी ईशा के बारे में जो उसका जो प्रेजेंट बॉयफ्रेंड है वो बुराई कर रहा होता है। जी हाँ, वो लोग देख भी रहे होते हैं कि कोई आता है कि नहीं। इस पे वो अब, अब उसका जो एक्स बॉयफ्रेंड है उसके प्रेजेंट बॉयफ्रेंड को बताता है कि मतलब रिलेशनशिप में सम्राट के है, लेकिन वो बात करती है, अभी भी अभिषेक से बात करती थी कि कैसे हो, क्या हाल चाल है, बर्थडे पे उसने विश किया था। अभिषेक ने कहा भाई तुम लड़ना मत अब जाके उससे, मैंने तुमसे सच बता दिया। तो अब देखिए, अब जब ईशा को ये सब बातें पता चलेगी तो क्या वो सम्राट को छोड़ देगी? और बहुत जैसे कि अभिषेक ने ये कहा कि उसने तो 18 लोगों के सामने झूठ बोल दिया कि तू उसका बॉयफ्रेंड नहीं है, तो उसने तो आ, इतना झूठ बोलने का वो तो बोला कि हाँ झूठ बोलती है और ये बात है तो मैं उसे घर से बाहर जाकर सलटूंगा कि उसने ये कैसे कहा। भाई क्या होने वाला है देखिए, अब जब बात ईशा को पता चलेगी तो क्या वो सम्राट को भी छोड़ देगी?